को इक कैसे देख रहा है हमाई दब भूर के एक दो तीन चार पांच छे मत करो इतने ड्राम ना काम तुम चल लो भाई या इतना ख़ड़ा ले रहे हैं तुम फादुपा तो ठीक है दोस्तों हम आपको अब लेकर चलते हैं एक नई जगा हमार साथ बने रहेगा आगे आपको हम दिखाते हैं रस्ते में भी कुछ अच्छे व्यूज आपको दिखाते हैं देखो दोस्तों आपने डीडील जे पिच्चर में इस तरह के देखे होंगे सर्सों के खेट और देखिए आज मैं आपको दिखाता हूं थन्व रूट पर यह देखे इतने प्यारे सर्सों के खेट आपको सामने नजर आ रहोंगे पूरा दूर दूर तक लगबग मेरा जो आपको दोस्तों का खेटी खेट बहुत ही सुन्दर लग रहा हूंगे इस तरह से भी अंट्रेंड लोगों को पाड़ों में गाड़ी नहीं चलानी चीए इन आंटी ने देखो पाओं ही पूरे नीचे करती है ते देखो दोस्तों यह सामने आपको एक छोड़ा सा मंदिर दिखाई दे रहा होगा एक्शली यह किसी की याद में बनाया गया है एक्शली कुछ साल पहले यहां पर कुछ लड़के लोग अपने दोस्त का जिन दिन मनाने आये थे बताया जाता है कि वो यहां पर कुछ स्टेंट वगरा कर रहे थे रात के समय और अचानक गाड़ी पलट गई और उसमें आग लग गई और उसमें कोई भी बच नहीं पाय तो दोस्तों गाड़ी आपको सामने दिख रही होगे आज भी यहीं पर है तो दोस्तों सावधानी पूरवक गाड़ी चलाएं आपके घरवाले आपका वेट कर रहे हैं उत्राखन आएं तो भी पाड़ों में बिल्कुल सावधानी पूरवक गाड़ी चलाएं आपसे यही किस चीज़ के पीवड़ थे पीश है तेरा दूर फेमस है साल के लिए और यह साल के पीश प्थानो रोड पर है ना इस पर लिखा है नदी का जल सर बढ़ने पर मारका उप्योग ना करें यह देख सकते हैं आप बीच में यहां भी सब जगा पानी देखे आ जाता है और यह सड़क पर भी पूरे आ जाते हैं पानी के साथ बहते हुए और आपको याद होगा यह फुल मैंने आपको पहले भी दिखाया था वीडियो में जब हमने बदीनात के सफर की शुरुवात करी थी यह बहुत सुन्दर फुल है लोग यहां पर रील और शॉट्स बनाने के लि पहुच चुके हैं भोगपूर तो दोस्तों अब आपको पता चल जाएगा कि हम आपको लेकर कहां जा रहे हैं यहां मंसा देवी मंदिर इदर को नीचे जाता है जी उसको बोलते हैं मनिक्षा देवी मंदिर यह देखिए बहुती सुन्दर बताते हैं मैं पर्स टाइम आ जाओ इदर यह एलिफैंट देखो इदर किस तरह से बनाए गए हैं अगर कि यह नरेंद्र नगर भी अगर किसी को जाना हो तो रिशी केस वाय रिशी केस ना जाते हुए यहां से भी नरेंद्र नगर जा सकते हैं को दाएं मैं तर्ट कि अन्य कुल कितना प्यारा है आधि लोग फोतोग्राफियोगरा परने आते हैं उससंदर बताते हैं यहां से बहत ही सुण्दर रस्ता है तो यह पेड़ को बता हुद्धा कौन्से पता रहे हैं एस साग़ों साबने के पेड़े खेंवाब हमसायat है कि हम आइडिय नहीं नहीं कहां पर है क्या है तो चलो पूछ लेना ठीक रहता है यह देखिए हम पहुच चुके हैं मनिक्छा देवी मंदिर यहां से इसका प्रवेश द्वार है मंदिर का बहुती संदर नहीं से हम अब उपर की तरफ चलेंगे मंदिर की तरफ मनिक्छा देवी मंदिर यहां से चुरू होता है मंदिर का रस्ता चलिए जय माता राणि यहां से तरफ देखिए आधा देखिए झाल मा मनिक्छा देवी, मंदिर का रस्ता, काफी चड़ाई भी है इस रस्ते पे, आप देख सकते हैं, कुछ लोगों ने जगा जगा ये चुन्नी उन्नी बांदी हुई है, उसकता है उन्होंने अपनी यहां कुछ मन की इक्छा जायर की हो, और बताते हैं, चलें आपको, कि बते हैं अभी मुझे भी नी बन हूं अब फंस टाइम यार मैं भी परस्टाइम आ रहा हूं तुम्हारे साथ आ रहा हूं देखो हाँ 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 है हाँ मंदिर तो नजर आ रहा है सामने यहां से देखिए सामने नज़र आ रहा है में रोड और सामने मंतिर ज्यादा नहीं लगए यहां पानी प्यों नोपर तुम्हें देखा कैमरे से चर्मारी है कहां पर कहीं से पानी आ रहा हुआ हो सकता है यह तेख सकते हैं अब मेरे सामने यह बरिदत का पेड़ यह एक बर्गत का पेड़ है और इसकी बहुत सारी शाखाएं यहां से निकली हुई है अब यह समझ नहीं आ रहा है यह बर्गत का पेड़ यहां से शुरू है या यह वाला पेड़ है समझ नहीं पा रहा हूँ इस पर मा लिखा है यह वाला है यह सामने बरगत का पेड़ देखो यह ऐसा है नहां ये सब शाखा है देखो उपड़ से पेड़ मेरे क्याल से ये वाला बीचवाला जिसपे मा ओन और मा लिखा है लेक अधी पर नहीं ये इनकी शाखा है दनाउ आप ध्यान से देखो यह ध्याद सै schreiben हाँ यह शाखा है पेड़ जो है यह सिर्फ एक सिंगल पेड़ है और यह पूरी यह भी शाखा है यह भी शाखा है इस सामने भी दंडी बंडी लो घब रहा हूं मत दंडी लाओ रहा हूं आप अपाल फोन दंडी लाओ अजया दिखाना अब अब आ अध्या इस यह दो चुछ नहीं करेंगा दिखाना मत उसे जवर्श्थी कुछ दिखाबर ने कुछ नहीं करेंगा ऑब हाथ में परशाद होगा तब यह आएगा ऐसे निकुछ करेंगा अधि जए श्रीडाम देखो बच्चा ने नितनुपुर कैसे चिलाई बंदर को देखते ही डर गई दो और यह बहुत चुक है हम मामानिक्छा देवी मंदिर लाम दर्बार शिहनुम्र यह सामने है मानिक्छा देवी का मुख्य मंदिर पर यहां पुटोगरा अलाउड नहीं है तो मर्यादा को मर्यादी तुखते हुए अपने जो है अंदर का फोटो और वीडियो नहीं लिया ना आपको दिखा पाएंगे इस पूरे मंदिर में इस तरह से जाल लगाया हुआ है जिससे की बंदर आधी जानवर यहां पर अंदर ना आ सके और नुकसान ना पहुंचा सके किसी चीज को कि इस तरह से आपर सोलर भी लगाई गई है सोलर की सुविदाए सोलर की लाइट्स वरगाइन द्याम है कि साइम अंदिर भी यहां बनाया गया है इसके परिसर में जिसर पर नाम यहां परिसर मां मनिच्छा देवी का यह मंदिर कब से है तोड़ा इसके बारे में हमें बताएं गया मांदिर भूट पुराना है कम से कम पांसो साल पुराणा मंदिर है यहां पिंडी माता पिंडी रूम में है पानी में है जो यहां का पानी है लोग घर ले जाते हैं गंगा जल में यूज करते हैं और जो यहां बंडारा होता है तो इसी जल से बंडारा होता है और कहीं यहां कोई जल नहीं है एक सरोत्रियां है जहां माता का पिंडी रूम में ह और दूसरा सुरोतर उपर है जहां बहरो गुफा है यहां दो सुरोतर पानी के है बकि यहां कहीं सुरोतर नहीं है और यह डांडी राणी पोख्री बढ़कोट वाले की कुलिष्ट देवी है यहां के लोग यहां इसको पूजने आते अशाड के महिने इसको पूजने आते है तो यहां मेला अवगर भी अदी भरता है पर कमेटी को वाले उनको दिन दे देतें वह मंदिर यहां से कितना हो चाहिए ऊपर यहाँ पर जा के तो यहां पर कहा कहा से लोग आते हैं और लोगों का जैसे मानना मनिक्षा आते हैं जिन जिन को पतब चलता है वो आते हैं और अपनी मनिक्षा के लिए धागा बानते हैं जब उनकी मनिक्षा पूरी हो जाती है तो धागा खोल देते हैं तो लोगों की मन की इक्षा पूरी भ यहां पर काफी समय से सोच रहे थे काफी सुना था मंदिर के बारे में जी तो चलो आज माताराणी के गुणावे पर हम भी यहां पर आए आपका बहुत बहुत धन्यवाद धन्यवाद यह आपका भी जी आप देख सकते हैं यह मंदिर का प्रागण है यही कभी कोई चाहे तो यहां बंजारा आधी करा सकते हैं यह देखो यह देखें यह देखें यह देखें यह दोर लगा रहे हैं देखिए मामा निक्षा देवी मंदिर में आपका स्वागत है लिखा है और इस मंदिर के बारे में थोड़ी दिया पर जानकरी दी गई है अगर आप चाहेंगे तो यहां का स्क्रीन शॉट लेकर भी इसको पढ़ सकते हैं कर दोर आप में आपका स्वागत हैं Or could this be reality Or could this be reality I can't do anymore I can't do anymore Listen to me One, two, three, four, five, six This is a drama I should try to find a world I should see it तो दोस्तों आज हमने आपको मानिक्छा देवी मंदिर के दर्शन कराए और हमने सभी दोस्तों के लिए काम ना करी कि वह स्वस्त रहें और खुश रहें तो दोस्तों इसी के साथ हम विदा लेते हैं जल्दी आपको मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो के साथ और हमारा यह चैनल आपका अपना चैनल है इसको लाइक और सब्सक्राइब करना ना बुलें धन्यवाद